चलता है ऑनलाइन का। हाँ, ऑनलाइन का क्या लफड़ा चलता है ना। नेट नहीं है, नेट आहे तर लॅपटॉप नाही, लॅपटॉप बसला तर नेट बसतंय, नेट चांगलं चाललं तर लॅपटॉप बसतंय, लॅपटॉप चांगला झाला तर मग शिक्षक बसतंय, शिक्षक काम करण झाला तर स्टुडंट झोपायते, मग क्या लफड़ा है। चलो क्या है। गुड इवनिंग नहीं, गुड तो नहीं था इवनिंग, इवनिंग थोड़ा खराब गया। काही नेटच चालू होईना, डोक्याला ताप त्याच्या। हम्म, और ऑनलाइन लेक्चर लो, ऑनलाइन लेक्चर लो बोल रहे सब लोग। कैसे ऑनलाइन लेक्चर लेने का? नेट इधर डिस्ट्रिक्ट प्लेस में नहीं चलता, गांव में तो नेट छोड़ ही दो, नो गांव में तो क्या नेट चलेगा, बहुत लफड़ा है। अरे नेट नहीं चल रहा, वही प्रॉब्लम, और क्या है। चलो स्टार्ट करने का। हाँ, कल से बैच का टाइमिंग मेला मैंने बोला, हाँ उद्याचा बॅचचा टायमिंग बोलले मी। बा ज्यांना फिजिकल येणं शक्य आहे फिजिकल या, तुम्हाला पण माहिती आहे फिजिकलला किती अंडरस्टँडिंग होते आणि ऑनलाईन काय होतंय। दोन्ही क्लासरूम्स आपल्या मोठे आहेत, देशमुख हॉटेल साईडची पण आणि जिंतूर रोड साईडची पण, दोन्ही क्लासरूम मोठे आहेत, डिस्टन्स मेंटेन करून बसता येते। मास्क लावून बसला तर मला वाटत नाही काय प्रॉब्लेम आहे। मास्क लावून बसा आणि फक्त तुम्ही वर्गाच्या बाहेर असताना मित्रांच्या गळ्यात गळा हात घालून, त्याच्या हातात हात घालून, करंगळीत करंगळी घालून, त्याच्या ह्याच्यात हे घालून बसू नका, मग काय अडचण येणार नाही। लेक्चर झालं की घरी निघून जा, उगाच जास्त गप्पा मारत बडबड करत बसू नका। हा, गप्पा मारला तरी मारा, पण मास्क राहू दे, थोडं डिस्टन्स राहू दे, बरोबर ना। काय रिस्क नाही आहे, रिस्क क्लासरूम मध्ये नाही आहे, रिस्क क्लासरूम पेक्षा तुम्ही बाहेर गप्पा मारत बसला तर आहे। ठीक आहे, तुमच्याप्रमाणे डिसाईड करा। मी ऑनलाईन लेक्चर पण घेतो काही दिवस, तीन वेळा लेक्चर मला घ्यायला लागतील, पण काय अडचण नाही, तुमच्यासाठी मी करतो काही दिवस। तुम्हाला भीतीच वाटत असली ऑफलाईनला किंवा कोण पॉझिटिव्ह असला, काही मुलं पण पॉझिटिव्ह यायलेत, कोण पॉझिटिव्ह असला कोविड पॉझिटिव्ह, तर तुम्ही ऍबसेंट असला लेक्चर ऑनलाईन बघितला तरी चालतंय। ठीक है, चलो तो क्या क्या चले करेंगे अभी। सत्यजीत काय कर, लेक्चर ऑनलाईन जेवढं शक्य आता लाईव्ह तेवढं बघ, नंतर बाकीचं हे बघ ना। अभी मैं वन आवर लेता हूँ लेक्चर, अभी इसके बाद में कितना घंटा लेता हूँ, एक घंटा लेता हूँ लेक्चर। ठीक है, अब जिनको पॉसिबल नहीं है आगे का कुछ लेक्चर है तुम्हारा, हाँ पुढचं काय लेक्चर असलं तर मग काय करा, रेकॉर्डेड लेक्चर बघा। ठीक है, चलो सिलेबस भी इंपॉर्टेंट है, सिलेबस होने वाला है, सिलेबस करना पड़ेगा कंप्लीट। हाँ, लेक्चर भले ही ऑफलाईन होत असले, ऑनलाईन होत असले लेक्चर, एक्झाम तर ऑफलाईनच होणार आहे, बरोबर ना। लेक्चर भले ऑनलाईन होत असले तर एक्झाम काय ऑनलाईन होणार नाही, फायनल फायनल एक्झाम तर ऑफलाईन होणार आहे, तेव्हा मग लफडा होणारच, अभ्यास तर करायला लागणार।
ठीक है, चलो वीडियो देखो, वीडियो ये मैं अपलोड करता हूं, जिनको ये लेक्चर देखना पॉसिबल नहीं है, आगे कुछ लेक्चर है तो क्या करो, वीडियो देखो। चलो स्टार्ट करने का। लेक्चर टाइम आफ्टरनून में ठीक है ना, लेक्चर टाइम आफ्टरनून में ठीक है ना। जिंतूर रोड साइड का थोड़ा क्या करना पड़ रहा है, बैच का टाइम चेंज करना पड़ रहा है क्योंकि दो बजे के बाद बंद हो रहा है ना सब, और थोड़ा उधर का बैच बड़ा है तो दो बजे के बाद पॉसिबल नहीं है। ठीक है, तो एडजस्ट करो एक से दो के बीच में। ओके चलो स्टार्ट करने का। तो अभी कौन सा कंसेप्ट लेना है? ऑनलाइन भी है ना उद्या, उद्या ऑनलाइन पण आहे ना, उद्या ऑनलाईन पण आहे, उद्या ऑनलाईन पण घ्यायचं आहे। पण आता ऑनलाईन मध्ये काय किती प्रॉब्लेम आले तुम्हाला माहिती आहे, तुम्हाला पॉसिबल असलं तर ऑफलाईन या। ठीक आहे, ठीक आहे। काय बोललोय बोलायला वो मला जरा कळालं नाही, नंतर बोल मला। ठीक है, चला स्टार्ट करने का। तो देखो क्या है, अच्छा कंसेप्ट है, जो नेक्स्ट कंसेप्ट है पोटेंशियोमीटर का, अच्छा कंसेप्ट है। तो देखो क्या है, लिखो पोटेंशियोमीटर। नेक्स्ट कंसेप्ट क्या है, पोटेंशियोमीटर। तो पोटेंशियोमीटर का बेसिक कोर कंसेप्ट क्या है वो एकदम डिटेल में पहले देखेंगे। एग्जैक्टली बेसिकली पोटेंशियोमीटर में होता क्या है वो देखेंगे। तो ये जो चैप्टर है अपना करंट इलेक्ट्रिसिटी, इसमें दो इक्विपमेंट्स हैं, एक तो है मीटर ब्रिज और दूसरा है पोटेंशियोमीटर। पोटेंशियोमीटर भी इक्विपमेंट है, काम करता है कुछ तो, मीटर ब्रिज भी इक्विपमेंट है, कुछ तो काम करता है। तो मीटर ब्रिज क्या काम करता है, देखा, अननोन रेजिस्टेंस फाइंड आउट करता है। अब पोटेंशियोमीटर का क्या काम करता है अभी ये देखने का है, पोटेंशियोमीटर क्या काम करता है ये देखने का है। तो क्या रहता है पोटेंशियोमीटर, तो पोटेंशियोमीटर क्या रहता है, तो पोटेंशियोमीटर में एक रहती है ऐसा वायर रहती है, पोटेंशियोमीटर में एक ऐसी क्या रहती है, वायर रहती है। मीटर ब्रिज में जैसी वायर रहती है, मीटर ब्रिज में भी वायर रहती है, तो इधर भी एक वायर रहती है। उधर की वायर और इधर की वायर, इनमें कुछ डिफरेंसेस है, याद रखो, काम की चीज है। उधर की वायर मीटर ब्रिज की एंड पोटेंशियोमीटर की वायर, इनमें कुछ डिफरेंसेस है। क्या डिफरेंसेस है? तो मीटर ब्रिज की वायर की लेंथ फिक्स है, वन मीटर है उसकी लेंथ। पोटेंशियोमीटर की वायर की लेंथ वन मीटर हो सकती है, पॉइंट फाइव मीटर हो सकती है, two metre, three metre, four metre, four point five metre, कुछ भी हो सकती है। तो पोटेंशियोमीटर की जो वायर है उसका लेंथ फिक्स नहीं है, मीटर ब्रिज की वायर का लेंथ फिक्स है, कितना रहता है, वन मीटर। फिर नेक्स्ट पॉइंट क्या है, मीटर ब्रिज की वायर कंडक्टिंग है, मतलब रियल कंडक्टर है तो थोड़ा बहुत रेजिस्टेंस रहेगा, लेकिन बहुत कम रेजिस्टेंस रहता है। पोटेंशियोमीटर की जो वायर है वो रेजिस्टिव है। ये पोटेंशियोमीटर की जो वायर है ये क्या है, रेजिस्टिव है। मतलब क्या, ये रेजिस्टेंस है, बड़ा रेजिस्टेंस रहता है, छोटा नहीं रहता। मीटर ब्रिज की वायर क्या है, कंडक्टिंग है, उसका रेजिस्टेंस है। अभी रियल कंडक्टर को थोड़ा बहुत रहता ही है रेजिस्टेंस, तो one ohm, point five ohm, three ohm रहता है। इसका रेजिस्टेंस कितना रहता है, बड़ा रहता है, one thousand ohm, five hundred ohm, two hundred ohm. ये रेजिस्टिव वायर है, ये कुछ कंडक्टर नहीं है, ये रेजिस्टेंस ही रहता है। तो ये जो मीटर ब्रिज की वायर है ये क्या है, रेजिस्टेंस है। मीटर ब्रिज की जो वायर है ये भी ये क्या है, रेजिस्टेंस है और कुछ नहीं, ठीक है। फिर वायर है इधर, तो ये वायर है हंड्रेड सेंटीमीटर की, एकदम फुल कंसंट्रेशन से देखो, फुल कंसंट्रेशन देखो। अगर एक बार ये वाला पॉइंट क्लियर हो गया तो पोटेंशियोमीटर एकदम क्लियर होता है। ये पॉइंट क्लियर हो गया, अभी जो हम लोग डिस्कस कर रहे हैं आज का लेक्चर अगर एकदम क्लियर है तो फिर पोटेंशियोमीटर एकदम इजी लगेगा। आज का कंसेप्ट क्लियर नहीं हुआ तो पोटेंशियोमीटर फिर डिफिकल्ट लगेगा। तो पोटेंशियोमीटर अच्छे से या कंसंट्रेट करके ये, ये वाला लेक्चर सुनो, तो बाकी फिर पोटेंशियोमीटर फिर चिल्लर लगेगा फिर। तो ये मेन कंसेप्ट है आज का लेक्चर, अच्छे से याद रखो। तो ये वायर जो है पोटेंशियोमीटर का, इसकी लेंथ कितनी है, हंड्रेड सेंटीमीटर। पोटेंशियोमीटर की जो वायर है उसकी लेंथ कितनी है, हंड्रेड सेंटीमीटर, एंड उसका रेजिस्टेंस भी है हंड्रेड ओहम। हंड्रेड सेंटीमीटर लेंथ भी है, हंड्रेड ओहम रेजिस्टेंस भी है। तो हर एक सेंटीमीटर का रेजिस्टेंस वन ओहम है। हर एक सेंटीमीटर का जो लेंथ है उसका रेजिस्टेंस कितना है, वन ओहम है। दस सेंटीमीटर का रेजिस्टेंस दस ओहम रहेगा, बीस सेंटीमीटर का ओहम, अ, रेजिस्टेंस बीस ओहम रहेगा, थर्टी सेंटीमीटर का रेजिस्टेंस थर्टी ओहम रहेगा। तो जितना सेंटीमीटर उतना उसका रेजिस्टेंस है, ठीक है, ओके। फिर इधर नीचे है बैटरी।
फिर इधर नीचे है बैटरी, बैटरी कितने का लगाया, 110 वोल्ट का बैटरी लगाया। इधर है पोटेंशियोमीटर वायर, उसके नीचे इधर लगाया बैटरी, बैटरी कितने लगे, कितने का लगाया, 110 वोल्ट का बैटरी लगाया, ठीक है, ओके। Then इसके बाद क्या है, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है, इधर एक रेजिस्टेंस है, वो रेजिस्टेंस है 10 ओहम का। वो रेजिस्टेंस इंटरनल भी हो सकता है वो, या फिर हमने सीरीज में भी कभी-कभी लगाते हैं, पोटेंशियोमीटर है तो थोड़ा बहुत एडजस्टमेंट करने के लिए एक आध रेजिस्टेंस सीरीज में भी रहता है, और कभी-कभी ये इंटरनल भी रहता है। इस केस में अभी कुछ भी पकड़ो क्या फर्क पड़ता है, ये रेजिस्टेंस तो है लाइन में, तो ये इंटरनल हो या फिर बाहर का रेजिस्टेंस हो, क्या फर्क पड़ता है, रेजिस्टेंस है इधर एक 10 ओहम का। फिर ये हो गया सर्किट कंप्लीट। इधर की भी रहता है, कि अभी मैं ड्रॉ नहीं कर रहा, इधर की भी रहता है, ये ऐसा वाला की, ये ऐसा वाला की, की भी रहता है कि अभी मैं नहीं ड्रॉ कर रहा, ठीक है। अभी ये हो गया सर्किट कंप्लीट, अभी ये हो गया सर्किट कंप्लीट। तो देखो क्या क्या है, ये रेजिस्टेंस है 10 ओहम का, ये रेजिस्टेंस वायर, एबी वायर भी रेजिस्टेंस ही है, एबी वायर क्या कंडक्टर नहीं दिख रहा, कंडक्टर जैसा दिखता है इधर, लेकिन वो है वो रेजिस्टेंस। तो ये वायर है 100 ओहम का, ये जो वायर है ये कंडक्टर है, ये जो वायर है ये कंडक्टर है, इधर का ये जो वायर है ये भी कंडक्टर है, यहाँ तक ये भी कंडक्टर है, तो ये कंडक्टर है, कंडक्टर है, कंडक्टर है, लेकिन ये ऊपर वाला रेजिस्टेंस है, दिखता है वायर जैसा लेकिन वो क्या है, रेजिस्टेंस है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या किया देखो, नेक्स्ट क्या किया, इधर का ये पॉइंट क्या किया, ग्राउंड किया, अर्थिंग किया इसका, ये जो पॉइंट है इसका क्या किया, अर्थिंग किया, वो पॉइंट क्या किया, अर्थ के अंदर क्या किया, ड-, अ, बरी किया, तो अर्थ के अंदर वो पॉइंट गया है, अभी उधर से एक वायर गया है, ठीक है। तो अब मुझे क्या करना है देखो, अब मैं सॉल्व करता हूं, कैसे कैसे सॉल्व करता हूं, हर एक पॉइंट का मुझे पोटेंशियल चाहिए। अब मुझे क्या करना है, ईच एंड एवरी पॉइंट का मुझे पोटेंशियल फाइंड आउट करना है और पोटेंशियल इस डायग्राम के ऊपर लिखना है। तो कैसे करता हूं मैं देखो, तो इधर से जो वायर है ग्राउंड के अंदर जा रही है, इधर से जो वायर है वो क्या है, ग्राउंड के अंदर जा रही है। तो यहाँ पे पोटेंशियल कितना है, यहाँ पे पोटेंशियल कितना है, यहाँ पे पोटेंशियल है जीरो।
यहाँ पे पोटेंशियल कितना है? ज़ीरो वोल्ट। इधर से जो वायर है, वेरी गुड, इधर से जो वायर है ये ग्राउंड के अंदर अंदर जा रहा है, तो ग्राउंड का पोटेंशियल कितना है? तो ग्राउंड का पोटेंशियल ज़ीरो है। तो ग्राउंड का पोटेंशियल ज़ीरो है तो इस पॉइंट का भी पोटेंशियल ज़ीरो है। ये पूरा लाइन कंडक्टर पे पोटेंशियल क्या रहता है? कंडक्टर पे पोटेंशियल क्या रहता है? तो सेम रहता है। तो ये पॉइंट ज़ीरो पे है, ग्राउंड ज़ीरो पे है, तो ये भी ज़ीरो पे है, तो ये पूरा लाइन यहाँ तक ज़ीरो पे है, तो बी पॉइंट कितने वोल्ट पे है? ज़ीरो वोल्ट पे है। बी पॉइंट कितने वोल्ट पे है? तो ज़ीरो वोल्ट पे है। ठीक है, अच्छा है। चलो अभी इस लाइन में करंट रहने वाला है, इस लाइन में, इस लाइन में क्या है? करंट रहने वाला है। तो इस लाइन में करंट कितना रहेगा? इस लाइन में करंट रहेगा तो करंट कितना रहेगा? तो ये जो करंट है ऐसा फ्लो होता है, करंट है ऐसा फ्लो होता है। करंट क्या है? ग्राउंड वाली लाइन में करंट जाता नहीं है। करंट क्या है? ग्राउंड वाली जो लाइन है उसके अंदर करंट जाता नहीं है, तो करंट जो है वो ऐसा फ्लो हो रहा है। ठीक है, ओके। तो करंट कितना है? तो टोटल पोटेंशियल कितना मिला? 110 का। टोटल पोटेंशियल सर्किट को कितना मिला? पूरे सर्किट को खर्चा करने के लिए पोटेंशियल कितना मिला? 110 का। और पूरे सर्किट का रेजिस्टेंस क्या है? एंटायर सर्किट का रेजिस्टेंस क्या है? तो ये ऊपर का जो वायर है उसका रेजिस्टेंस है 100 और यहाँ पे जो है रेजिस्टेंस वो है 10। ऊपर का जो वायर है उसका रेजिस्टेंस है 100 और ये जो रेजिस्टेंस है ये कितना है 10। तो 10 प्लस 100 कितना होता है? 110। तो रेजिस्टेंस भी 110 का है, ये रेजिस्टेंस 100, ये 10 का, रेजिस्टेंस भी 110 का है और बैटरी भी 110 का है। तो करंट कितना जा रहा है? 1 एम्पियर का करंट जा रहा है। ठीक है, अच्छा है। तो करंट कितना फ्लो हो रहा है इस लाइन में से? इस लाइन में से करंट कितना फ्लो हो रहा है? 1 एम्पियर का करंट फ्लो हो रहा है। तो करंट ऐसा फ्लो हो रहा है, करंट ऐसा फ्लो हो रहा है 1 एम्पियर का। इस लाइन में करंट नहीं रहता, ग्राउंड वाली लाइन में क्या है? करंट नहीं रहता, तो करंट फ्लो हो रहा है 1 एम्पियर का। ठीक है, अब देखो करंट इधर जा रहा है, करंट इस डायरेक्शन में जा रहा है। अब इधर देखो, बस इस रेजिस्टेंस का देखो, करंट इधर जा रहा है, तो ये रेजिस्टेंस के अक्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप कितना होता है? इस रेजिस्टेंस के अक्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप कितना होता है? बोलता हूं, बोलता हूं मैं सब बोलता हूं, तुम लोग फुल कंसंट्रेशन से देखो, सब बोलता हूं। रिपीटेशन चाहिए तो रिपीट भी करता हूं, कंसेप्ट पूरा होने दो। तो ये जो रेजिस्टेंस है इसके अक्रॉस मुझे क्या निकालना है? पोटेंशियल ड्रॉप निकालना है। तो करंट कितना जा रहा है? बैटरी 110 का था, रेजिस्टेंस भी 110, 110 का है, तो रेजिस्टेंस भी 110 का, बैटरी भी 110 का, तो V by R current इस लाइन में है 1 एम्पियर।
तो इस लाइन में करंट वन एम्पियर है और रेजिस्टेंस टेन है, तो ये रेजिस्टेंस में ड्रॉप कितना रहेगा? ये जो रेजिस्टेंस है इसमें ड्रॉप कितना रहेगा? आई इंटू are. तो इस रेजिस्टेंस में ड्रॉप कितना रहेगा? आई इंटू are. तो करंट कितना है? वन है और रेजिस्टेंस कितना है? टेन है। तो टेन इंटू वन कितना है? टेन वोल्ट का। वेरी गुड, तुम लोगों को आ रहा है, अच्छा है। तो इस रेजिस्टेंस में, ये जो रेजिस्टेंस है इसमें ड्रॉप कितने का होता है? ये जो रेजिस्टेंस है इस रेजिस्टेंस में पोटेंशियल ड्रॉप कितने का हो रहा है? तो इसमें पोटेंशियल ड्रॉप हो रहा है टेन का। ठीक है, अच्छा है। अब इधर, हाँ इधर जाते हो तो करंट जब फ्लो होता है, तो करंट फ्लो जब होता है तो उसको खर्चा करना पड़ता है, फोकट में नहीं होता। जब करंट फ्लो होता है वो फोकट में नहीं होता, उसको खर्चा करना पड़ता है। तो करंट की डायरेक्शन में पोटेंशियल का खर्चा होता है, करंट की डायरेक्शन में पोटेंशियल का खर्चा होता है। तो जैसे जैसे करंट आगे बढ़ता है, जैसे जैसे करंट आगे बढ़ता है पोटेंशियल कम होता है। तो in the direction of current potential decreases. क्या बोलते हैं हम लोग? In the direction of current potential decreases. ठीक है, चलो ये पाई, ये, अ, नोट लिखो इसका, इसका क्या करो, नोट लिखो। लिखो क्या है, नोट लिखो, नोट लिखो। चलो, in the direction of current, चलो लिखो, in the direction of current, in the direction of current potential decreases. चलो लिखो, इन दी, नोट लिखो, note, in the direction of current potential decreases, in the direction of current, in the direction of current potential decreases. तो करंट की डायरेक्शन में, करंट की डायरेक्शन में क्या होता है, पोटेंशियल कम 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 होता है। करंट की डायरेक्शन में पोटेंशियल क्या होता है, कम होता है। ठीक है, चलो, तो यहाँ पे पोटेंशियल कितना है अपने पास, कुछ भी नहीं है, जीरो है। यहाँ पे पोटेंशियल कितना है अपने पास, कुछ भी नहीं है, जीरो है। तो जीरो में से इस रेजिस्टेंस ने खत्म किया दस, ये रेजिस्टेंस ने ड्रॉप किया ना, रेजिस्टेंस ने कुछ तो निकाल के लिया, पोटेंशियल ड्रॉप किया मतलब खत्म किया, निकाल के लिया। तो पहले था कितना, जीरो था, जीरो में से इसने दस निकाल लिया, तो यहाँ पे पोटेंशियल कितना आता है, तो यहाँ पे पोटेंशियल आता है माइनस टेन।
ये वी है, छोटा ये पाव में दिख रहा है, छोटा वी है। तो यहाँ पे जीरो पोटेंशियल था ग्राउंड की वजह से। अब इसका, इस रेजिस्टेंस का पोटेंशियल डिफरेंस आया आई इंटू are, इस रेजिस्टेंस का पोटेंशियल डिफरेंस आया आई इंटू are, तो इसका पोटेंशियल डिफरेंस आया टेन। तो इसने क्या किया, जीरो में से दस पोटेंशियल इसने खत्म किया। जीरो में से इसने क्या किया, in the direction of current potential इसने ले लिया। तो जीरो में से दस ले लिया मतलब बचा कितना, अभी अपने पास बचा है माइनस टेन। तो इस पॉइंट का पोटेंशियल माइनस टेन है। तो ये जो निगेटिव टर्मिनल है, ये पूरा लाइन इधर तक, ये निगेटिव टर्मिनल सबका पोटेंशियल कितना है, माइनस टेन। ये निगेटिव टर्मिनल है, पूरा लाइन सबका पोटेंशियल क्या है, माइनस टेन है। कंडक्टर है, कंडक्टर पे तो सेम रहता है ना पोटेंशियल, तो ये कंडक्टर है तो इस पे पोटेंशियल, पूरी लाइन पे पोटेंशियल है माइनस टेन। इधर तक क्लियर है, इधर तक क्लियर है। फिर आगे देखो, अभी अब आगे देखो, बैटरी कितने का है, वन टेन का है। बैटरी कितने का है, वन टेन का है। तो बैटरी वन टेन का है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये रहता है कि negative terminal and positive terminal इनके बीच में डिफरेंस रहता है वन टेन का। बैटरी वन टेन का है, बैटरी एक सौ दस वोल्ट का है, इसका मतलब क्या रहता है, इसका मतलब ये रहता है कि निगेटिव टर्मिनल से पॉजिटिव टर्मिनल बड़ा रहता है। कितने से बड़ा रहता है, वन टेन का, वन टेन से बड़ा रहता है, वन टेन का डिफरेंस है। निगेटिव छोटा रहता है, पॉजिटिव बड़ा रहता है। कितने का डिफरेंस है दोनों में, दोनों में डिफरेंस है एक सौ दस का। वही तो ईएमएफ रहता है, वही तो ईएमएफ रहता है। तो ये माइनस दस पे है, ये माइनस दस पे है, तो ये पॉजिटिव टर्मिनल कितने पे रहेगा, तो निगेटिव से पॉजिटिव हायर पे है, कितना ज्यादा है, एक सौ दस से ज्यादा है, वही तो ईएमएफ रहता है। निगेटिव टर्मिनल से पॉजिटिव टर्मिनल एक सौ दस से ज्यादा है, वही तो ईएमएफ रहता है। तो माइनस टेन में वन टेन मिक्स किया तो इधर का पोटेंशियल आता है हंड्रेड वोल्ट। माइनस टेन में ये एक सौ दस बैटरी ऐड किया तो इधर का पोटेंशियल कितना आता है, हंड्रेड वोल्ट। इधर का पोटेंशियल कितना है, ये माइनस दस, तो माइनस दस में एक सौ दस का बैटरी ऐड किया तो इधर का पोटेंशियल आता है हंड्रेड वोल्ट। तो इस पॉइंट का पोटेंशियल आता है हंड्रेड वोल्ट। इधर नीचे लिखता हूं, इस पॉइंट का पोटेंशियल कितना आता है, हंड्रेड वोल्ट। इस पॉइंट का पोटेंशियल कितना आता है, हंड्रेड वोल्ट। ठीक है, चलो इतना क्लियर है क्या, बोलो जरा, इतना क्लियर है क्या, एक बार कमेंट करके बोलो मुझे, इतना क्लियर है क्या, फिर आगे जाएंगे। एक बार शॉर्ट में इतना मैं रिवाइज भी करता हूं, लेकिन क्लियर है क्या बोलो मुझे, इतना क्लियर है क्या, एकदम काम का, एकदम एकदम काम का चीज है ये, ठीक है। कंसेप्ट एकदम मस्त क्लियर हो जाएगा ये अगर क्लियर होता है तो करंट इलेक्ट्रिसिटी ओवरऑल भी एकदम अच्छा क्लियर हो जाएगा।
ठीक है, चलो तो ऑलमोस्ट सब लोगों को क्लियर है। मैं वापस एक बार रिपीट करता हूं। देखो तो पहले निकाला था करंट, पहले निकाला था तो करंट, तो बैटरी कितने का है? 110 का है, रेजिस्टेंस कितना ये 110, रेजिस्टेंस भी 110 का, करंट आया था 1 एम्पियर। ठीक है, इधर था ग्राउंड, इधर क्या है, इधर से वायर गया है ग्राउंड में, तो इधर से वायर गया है ग्राउंड में, इधर से वायर गया है ग्राउंड में, तो ग्राउंड क्या रहता है, ग्राउंड का पोटेंशियल रहता है जीरो, तो ग्राउंड का पोटेंशियल क्या रहता है, जीरो, तो ये पूरा लाइन जीरो पे रहेगा। ठीक है, अब करंट जा रहा है इधर, तो करंट की डायरेक्शन में पोटेंशियल डिक्रीज होता है, करंट की डायरेक्शन में पोटेंशियल क्या होता है, डिक्रीज होता है। तो इसने कितना पोटेंशियल खाया, आई इंटू are, ये जो रेजिस्टेंस है इसने कितना पोटेंशियल ड्रॉप किया, आई इंटू are. तो इस लाइन में करंट कितना है, 1 है, इस लाइन में करंट कितना है, 1 है, और रेजिस्टेंस कितना है, 10 है, तो आई इंटू are यहाँ पे 10 वोल्ट खत्म हो गया, तो 0 में से 10 गया तो इधर आता है माइनस दस, इधर आता है माइनस टेन। अब बैटरी क्या है, बैटरी 110 का डिफरेंस मेंटेन करता है। बैटरी क्या करता है, नेगेटिव एंड पॉजिटिव में 110 का डिफरेंस मेंटेन करता है। तो इधर का टर्मिनल माइनस टेन पे है, तो इधर का कितने पे, तो इधर का जो टर्मिनल है उसमें 110 ऐड किया तो इधर का मिलता है। बैटरी का ये प्रॉपर्टी है। इधर का जो भी पोटेंशियल है उसमें ईएमएफ ऐड किया तो इधर का मिलता है, तो माइनस टेन में इधर का 110 ऐड किया तो ये मिलता है 100। तो ये कंडक्टर है तो ये पूरा लाइन 100 पे है, ये 100 पे है, 100 वोल्ट पे, तो पूरा लाइन क्या 100 वोल्ट पे है। अब उधर का पहले से निकाला था, ये 0 वोल्ट पे है। ठीक है, तो ए पॉइंट 100 वोल्ट पे है, बी पॉइंट क्या है, 0 वोल्ट पे है। ओके, <clears throat> अभी, अभी देखो यहां से मैं, ये टोटल 100 सेंटीमीटर का वायर है, ये टोटल 100 सेंटीमीटर का वायर है। अब यहां से मैं 10 सेंटीमीटर की डिस्टेंस पे जाता हूं, यहां से मैं 10 सेंटीमीटर की डिस्टेंस पे जाता हूं, तो 10 सेंटीमीटर की डिस्टेंस पे क्या होने वाला है, यहां से मैं 10 सेंटीमीटर की डिस्टेंस पे गया तो उधर क्या होने वाला है, तो देखो 100 सेंटीमीटर का रेजिस्टेंस है 100 ओहम, तो 10 सेंटीमीटर का रेजिस्टेंस रहने वाला है 10 ओहम। 100 सेंटीमीटर का रेजिस्टेंस है 100 ओहम, तो 10 सेंटीमीटर का रेजिस्टेंस कितना होगा, 10 ओहम होगा। सिंपल सिंपल है। तो 10 सेंटीमीटर का रेजिस्टेंस है 10 ओहम, और इस लाइन में करंट कितना है, इस लाइन में करंट कितना है, वही है 1 एम्पियर, पूरा 1 एम्पियर इधर भी फ्लो हो रहा है, इधर भी फ्लो हो रहा है, 1 एम्पियर ही है। तो करंट है 1 एम्पियर का, इधर और इधर, इसके बीच में कैलकुलेट कर रहा हूं मैं।
तो करंट है इधर जा रहा है कितना, वन एम्पियर का, और ये रेजिस्टेंस कितना है, दस का। करंट जा रहा है इधर वन एम्पियर का और ये रेजिस्टेंस है दस का, तो आई इंटू are, तो पोटेंशियल ड्रॉप कितने का होता है, टेन वोल्ट का। तो पोटेंशियल ड्रॉप कितने का हो रहा है, टेन वोल्ट का। या फिर ऐसा भी सोचो, ऐसा भी सोच सकते हो, ए से बी तक पोटेंशियल कितना खत्म हो रहा है, हंड्रेड। ये हंड्रेड वोल्ट है ना इधर, ए पॉइंट का पोटेंशियल कितना है, हंड्रेड है, इधर से निकाला ना अभी। बी पॉइंट का पोटेंशियल कितना है, जीरो है। ए पॉइंट का पोटेंशियल हंड्रेड है, बी पॉइंट का पोटेंशियल जीरो है, तो हंड्रेड पोटेंशियल जीरो हो रहा है, हंड्रेड पोटेंशियल जीरो हो रहा है, तो पूरा वायर कितना खा रहा है, पूरा वायर खा रहा है हंड्रेड वोल्ट, तो हंड्रेड सेंटीमीटर खा रहा है हंड्रेड वोल्ट, हंड्रेड जीरो बन रहा है ना, तो पूरा वायर कितना खा रहा है, हंड्रेड वोल्ट, तो हंड्रेड सेंटीमीटर खा रहा है हंड्रेड वोल्ट, तो टेन सेंटीमीटर का वायर कितना खाएगा, टेन वोल्ट। ऐसा सोचो, ऐसा भी सोच सकते हो। तो टेन सेंटीमीटर का वायर कितना पोटेंशियल ड्रॉप कर रहा है, तो टेन वोल्ट। टेन सेंटीमीटर का वायर कितना पोटेंशियल ड्रॉप कर रहा है, टेन वोल्ट। तो यहाँ पे हंड्रेड था, तो टेन सेंटीमीटर के बाद पोटेंशियल कितना होगा, नाइनटी, दस खत्म हो गया। यहाँ पे पोटेंशियल हंड्रेड था तो टेन सेंटीमीटर के बाद दस खत्म हो गया, नाइनटी, और टेन सेंटीमीटर के बाद और दस खत्म हो गया, एट्टी, और टेन सेंटीमीटर के बाद और दस खत्म हो गया, सेवेंटी, और टेन सेंटीमीटर के बाद और दस खत्म हो गया, सिक्सटी। थोड़ा बड़ा तो वही वायर है, थोड़ा सा लंबा किया है। और टेन सेंटीमीटर के बाद फिफ्टी, और टेन सेंटीमीटर के बाद फोर्टी, फिर थर्टी, फिर ट्वेंटी, फिर ऐसा। तो यहाँ पे पोटेंशियल कितना है, जीरो है। समझ रहे हैं? यहाँ पे पोटेंशियल हंड्रेड है, फाइनली पोटेंशियल जीरो हो रहा है, तो हंड्रेड सेंटीमीटर वायर कितना पोटेंशियल खा रहा है, हंड्रेड वोल्ट। हंड्रेड सेंटीमीटर का वायर पोटेंशियल कितना खा रहा है, हंड्रेड वोल्ट। तो दस सेंटीमीटर कितना खाएगा, दस वोल्ट खाएगा। दस सेंटीमीटर का वायर कितना वोल्टेज खाएगा, दस वोल्ट। तो यहाँ पे हंड्रेड था, इसने दस खत्म किया नाइनटी, इसने दस खत्म किया एटी, ये इसने दस खत्म किया सेवेंटी, इसने दस खत्म किया सिक्सटी, इसने दस खत्म किया पोटेंशियल फिफ्टी बचा, दस खत्म हुआ फोर्टी, दस खत्म हुआ थर्टी, फिर दस खत्म हुआ ट्वेंटी, फिर दस खत्म हुआ टेन, फिर दस खत्म हुआ जीरो। तो पूरी हंड्रेड सेंटीमीटर की वायर ने हंड्रेड वोल्ट खत्म किया, पूरी हंड्रेड सेंटीमीटर के वायर ने हंड्रेड वोल्ट खत्म किया। तो यहाँ पे अब पोटेंशियल हंड्रेड है, यहाँ पे अब पोटेंशियल नाइनटी है, यहाँ पे पोटेंशियल सेवेंटी है, यहाँ पे सिक्सटी है, यहाँ पे फिफ्टी, ऐसा है सब। चलो अब इतना क्लियर है क्या, ये क्लियर है क्या? इतना ड्रॉ करके ले लो, ये ड्रॉ करो, इतना क्लियर है क्या बोलो पहले, पहले कमेंट करो, बाद में बोलता हूं मैं ड्रॉ कैसे करना है।
ठीक है, इतना क्लियर है क्या? देखो चलो, तो क्या करो, ये जो लाइन है इसके ऊपर फोर लाइंस ब्लैंक चाहिए। ये जो लाइन है ए बी लाइन, इसके ऊपर कितना लाइंस ब्लैंक चाहिए? फोर लाइंस ब्लैंक चाहिए। इसके ऊपर कुछ ड्राइंग वगैरह करना है बाद में, तो इसके ऊपर फोर लाइंस ब्लैंक करो। इसके ऊपर फोर लाइंस क्या करो, ब्लैंक, अ, रहने दो और फिर ये ड्राइंग करो। और ये फोर ब्लैंक लाइंस के ऊपर हंड्रेड सेंटीमीटर स्लैश हंड्रेड ओम लिखो। तो ये ड्राइंग करो, ये ड्राइंग करो, इसके ऊपर कितना लाइंस मुझे ब्लैंक चाहिए, फोर लाइंस ब्लैंक चाहिए। चलो ड्राइंग करो, इतना ड्राइंग करो, आगे का बोलता हूँ। इतना ड्राइंग करो पहले। ड्राइंग करते वक्त सोचते सोचते ड्राइंग करो, कैसा किया है, क्या किया है, ये जीरो क्यों है, ये माइनस टेन कैसे आया, फिर ये हंड्रेड कैसे आया, सोचते सोचते ड्रॉ करो तो और थोड़ा क्लियर हो जाएगा कंसेप्ट। ठीक है, चलो ड्रॉ करो, होने के बाद मुझे बोलो, फिर चालू करेंगे। अब हो गया, देखो इंटरनेट में थोड़ा सा प्रॉब्लम आ गया अभी। चलो हो गया, कह रहे हो गया तो मुझे डन सेंड करो, फिर आगे जाएंगे। ठीक है, ठीक है सत्यजीत, ओके।
तो ठीक है, तो देखो और एक बार मैं, अ, रिवाइज करता हूँ एकदम फटाफट क्या किया है, और एक बार मैं रिवाइज करता हूँ और फिर एकदम जो की कंसेप्ट है पोटेंशियोमीटर में उसके अंदर हाथ डालेंगे। अभी उसके अंदर हाथ डालेंगे मतलब वो अभी अंडरस्टैंड करेंगे, ऐसा इसका मतलब रहता है, ठीक है। ओके ओके सत्यजीत, तो फर्स्ट क्या ग्राउंड किया था तो इधर का पोटेंशियल जीरो, तो ये जीरो, तो इस साइड का भी जीरो आ गया, खत्म बात, ठीक है। तो इस साइड का पोटेंशियल हो गया जीरो। तो रेजिस्टेंस ने कितना खाया, करंट निकाला वन आया था, रेजिस्टेंस ने खाया आई इंटू are, तो आई है वन, आर है टेन, तो इसने खाया टेन वोल्ट, जीरो में से दस खत्म हो गया, तो इधर आया माइनस टेन, करंट के डायरेक्शन में कम करने का, तो इधर आया माइनस टेन, ये माइनस टेन, तो उसमें वन टेन ऐड किया तो इधर का पोटेंशियल आता है हंड्रेड, तो इधर का आ गया हंड्रेड, ठीक है। अब पूरा वायर है हंड्रेड सेंटीमीटर का और वो खत्म कितना करता है हंड्रेड वोल्ट, वायर है हंड्रेड सेंटीमीटर का और वहाँ पे कितना पोटेंशियल ड्रॉप हो रहा है, हंड्रेड का पोटेंशियल जीरो हो रहा है, हंड्रेड पोटेंशियल क्या हो रहा है, जीरो हो रहा है। तो हंड्रेड सेंटीमीटर का वायर हंड्रेड वोल्ट खा रहा है, हंड्रेड सेंटीमीटर का वायर हंड्रेड वोल्ट खा रहा है, तो दस सेंटीमीटर का वायर दस वोल्ट खाएगा, तो यहाँ से दस सेंटीमीटर पे दस वोल्ट खत्म, और दस सेंटीमीटर पे दस वोल्ट खत्म, और दस सेंटीमीटर पे दस खत्म, और दस सेंटीमीटर पे दस खत्म, और दस सेंटीमीटर ऐसा, तो ऐसा हो, हो रहा है इधर, ठीक है। अब समझो अगर मैंने ऐसा किया, क्या किया, अगर ये पोटेंशियल एज it is रहने वाला है, पोटेंशियल कोई चेंज नहीं होगा, अगर ऐसा होता है तो अब ऊपर वायर लगाने के बाद थोड़ा बहुत पोटेंशियल चेंज होने वाला है, ऊपर का वायर लगाने के बाद पोटेंशियल चेंज होता है, थोड़ा बहुत चेंज होता है, कभी-कभी बहुत ज्यादा चेंज होता है, लेकिन हम लोग क्या एज्यूम कर रहे हैं ये याद रखो, मैं क्या बोल रहा हूं, हम लोग क्या एजम्पशन कर रहे हैं, वायर पे हर एक पॉइंट का पोटेंशियल सेम है। हम लोग क्या एज्यूम कर रहे हैं, वायर पे हर एक पॉइंट का पोटेंशियल क्या है, अभी सेम रहने वाला है, चेंज नहीं होने वाला है। चेंज भी होता है कुछ केसेस में, कुछ केसेस में चेंज होता नहीं। तो हम लोग क्या एज्यूम करने वाले, ये जो पोटेंशियल है हर एक पॉइंट का सेम रहने वाला है, ठीक है। तो अगर समझो मैं इधर से एक वायर इधर लगा देता हूं, इधर से एक वायर, नॉर्मल कंडक्टिंग वायर है, ये कंडक्टिंग, ये नीचे वाला है रेजिस्टेंस है, ए बी वायर है, ये रेजिस्टेंस है। अब इधर से मैंने कंडक्टर लगा दिया इधर, तो इसको मैं बोलता हूं बी पॉइंट, बी नहीं, अब उधर बी है तो इसको बोलना पड़ेगा सी, इसको क्या बोलना पड़ेगा, सी, सी पॉइंट। अब ये सी पॉइंट है तो करंट जाएगा किधर, करंट जाएगा किधर? ए से सी जाएगा क्या सी से ऊपर वाली लाइन में? नीचे वाली लाइन में तो करंट ऐसा ही है, नीचे वाली जो लाइन है उसमें तो करंट हमने निकाला ना, ऐसा ही है, उसका छोड़ो अभी। अपर लाइन में करंट कैसा रहेगा? ए से सी रहेगा क्या सी से ए रहेगा? ऊपर वाली लाइन में करंट रहेगा कैसा, बोलो मुझे। ऊपर वाली लाइन में करंट रहेगा कैसा, बोलो। ए से सी रहेगा क्या सी से ए रहेगा? अपर लाइन में करंट कैसा रहेगा? गुड गुड गुड, सबको आ रहा है। ए से सी रहेगा। क्यों ए से सी रहेगा? अपर जो लाइन है उसमें करंट ए से सी रहेगा, अच्छा है। क्यों रहेगा? रीजन भी इंपॉर्टेंट है। क्या रीजन है? तो current flows from higher potential to lower potential. Current कैसा फ्लो होता है? करंट फ्लो होता है हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल। तो यहाँ पे है हायर पोटेंशियल 100, यहाँ पे है लोअर पोटेंशियल 70, तो हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल करंट आएगा, हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल करंट आएगा। तो करंट को भगाने वाला कौन है? करंट को भगाने वाला कौन है? करंट 100 वोल्ट के वजह से भाग, भाग रहा है क्या? करंट इधर से उधर जा रहा है वो अच्छा है, तुम लोगों को आया अच्छा है। करंट लेकिन इधर जा रहा है because of what? Current इधर से इधर जा रहा है because of 100 volt जा रहा है क्या? करंट इधर से इधर because of 70 volt जा रहा है क्या? क्या करंट इधर से इधर जा रहा है because of इनका डिफरेंस 30? तो करंट को भगाने वाला कौन है? Current is because of potential और is it because of potential difference? तो current is not because of potential, current is because of potential difference. तो यहाँ पे 100 है उसके वजह से करंट नहीं भाग रहा, यहाँ पे 70 है उसके वजह से करंट नहीं भाग रहा, करंट भाग रहा है because of इनका डिफरेंस। तो इनका डिफरेंस है 30, तो करंट इधर जा रहा है because of ये डिफरेंस है 30 का, ठीक है। तो करंट फ्लो हो रहा है not because of 100, not because of 70, but current is flowing because of difference 30, ठीक है, ओके, अच्छा है। तो समझो अगर मैंने इसमें थोड़ा सा चेंज किया, क्या चेंज किया इसमें मैंने थोड़ा सा चेंज किया, क्या किया, ये वायर निकाला 70 से और 60 इधर लगा दिया, 70 पे था वायर अभी ये इससे इधर से निकाल दिया और 70 60 पे लगा दिया। अब करंट क्या होगा, ये जो ऊपर ये वायर है इसमें करंट क्या होगा, करंट will increase और करंट will decrease, बोलो क्या होगा, करंट will increase और करंट will decrease, क्या होगा बोलो। चलो ऊपर वाली लाइन में करंट क्या होगा, इंक्रीजेस और डिक्रीजेस, अरे बोलो, कमेंट करो। ऊपर वाली लाइन में करंट क्या होगा? करंट विल इंक्रीज और करंट विल डिक्रीज। तो करंट इंक्रीजेस, तो करंट क्या होता है? इंक्रीज होता है, करंट इंक्रीज होता है। यहां से लाइन आ रहा था, 70 को टच हो रहा था, अब उधर से वायर निकाला, अब 60 को मैंने टच किया, तो करंट क्या होता है? इंक्रीज होता है। क्यों? अरे मैं क्या बोल रहा हूं उधर वो सुनो तो एकदम सही से, तो फिर समझ में आ जाएगा। बहुत सारों का आंसर गलत आ गया, बहुत सारे लोगों का आंसर गलत आ गया इस टाइम, ऑलमोस्ट सबका गलत है, दो तीन आंसर बराबर है बस। अरे मैं क्या बोल रहा हूँ सुनो सही से, क्या है? करंट भागता है not because of 100, current flows not because of 70, current flows because of उनका डिफरेंस। तो डिफरेंस कितना था? तो इन दोनों में डिफरेंस था 30 का, इन दोनों में डिफरेंस था 30 का, तो 30 वोल्ट के वजह से करंट इधर भाग रहा था। अभी इन दोनों में डिफरेंस आ गया 40 का, 40। अभी इन दोनों में डिफरेंस आ गया 40 का, 40 का। अब डिफरेंस बढ़ गया, अब डिफरेंस बढ़ गया तो करंट भी बढ़ेगा। तो यहाँ पे अगर वायर लगा हुआ है तो करंट इधर रहेगा थोड़ा कम, यहाँ पे वायर लगाने के बाद करंट बढ़ जाएगा, क्योंकि अब इनका डिफरेंस करंट को भगाने वाला कौन है? 40 वोल्ट है। पहले करंट को भगाने वाला कौन था? 30 वोल्ट था। तो डेल्टा भी बढ़ता है तो करंट बढ़ेगा। ठीक है, ठीक है, चलो और एक बार रिपीट ज्वाइन करो, और एक बार रिपीट ज्वाइन करो, अभी खत्म होने को आया ये मीटिंग, रिपीट ज्वाइन करो, फिर और इसमें और क्लियर करेंगे। चलो रिपीट और एक बार ज्वाइन करो।